Hello everyone, welcome to my YouTube channel Anu Kumari math class. So आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन नंबर 14, जो कि polynomial से है और ये class-9 के लिए है, है ना। तो क्वेश्चन नंबर 14 बहुत ही आसान है। आज मैं इस चैप्टर को the end करने वाली हूँ, पूरा समझाकर खत्म करने वाली हूँ, ठीक है। तो आप इस, इस वीडियो को अच्छे से देखें। देखिए क्वेश्चन नंबर 14 क्या है, कह रहा है कि वास्तव में घनों का परिकलन किए बिना निम्नलिखित में से प्रत्येक का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। ठीक है, हम बिना परिकलन किए बिना हम इसका मान ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो ये दिया गया है क्वेश्चन माइनस ट्वेल्व का क्यूब, सेवन का क्यूब प्लस फाइव का क्यूब। आइए इसे हम सॉल्व करते हैं। X cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z होता है, है ना, जब x plus y plus z equal to zero. तो इसी फॉर्मूला पे इसको सॉल्व करना है ना। इतना equal to three x y z है, तो बस ए हमको मिल गया, ए ये है, बी ये है, सी ये है, मतलब एक्स ये है, वाई ये है और जेड ये है। तो हमें इतना इक्वल टू क्या होता है, थ्री एक्स वाई जेड, तो उसको पुट कर देना है। तो लिखेंगे, क्या लिखेंगे, क्या लिखा है कि चूंकि हम जानते हैं कि x plus y plus z equal to zero हो तो x cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z होता है, है ना। अब देखिए अब क्या करेंगे, तो a is equal to क्या हो जाएगा, मतलब x is equal to क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व, ठीक है, y is equal to क्या हो जाएगा, सेवन, और last z is equal to क्या हो जाएगा, फाइव। x मिल गया हमें, y मिल गया और z भी मिल गया, है ना। तो देखिए इसके इक्वल में थ्री एक्स वाई जेड होता है, तो हम यहाँ पे भी लिख लेंगे माइनस ट्वेल्व का क्यूब प्लस सेवन का क्यूब प्लस फाइव का क्यूब इक्वल में थ्री एक्स वाई जेड। तो थ्री एक्स क्या है हमारे पास, ट्वेल्व, वाई क्या है, सेवन और जेड क्या है, फाइव। इसको मल्टीप्लाई कीजिए, मल्टीप्लाई करने से ट्वेल्व सिक्सटी ये रहा आंसर, ये माइनस में तो माइनस में। क्लियर है, बहुत ही आसान है, बस एक्स वाई जेड निकाल लेना है और बिना हम ज्यादा प्रोसेस किए बिना इसे सॉल्व कर दिए है ना। आप डायरेक्ट ये भी लिख सकते हैं क्योंकि ये वाला तो क्वेश्चन में लिखा ही है। अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखते हैं। ये सेकंड क्वेश्चन भी हमने सॉल्व कर रखा है, है ना। देखिए ये भी मिल गया अट्ठाईस का क्यूब माइनस फिफ्टीन का क्यूब और माइनस थर्टीन का क्यूब, तो हम जानते हैं ये होता है, तो अब डायरेक्टली पुट कर दिए three x y z, x का वैल्यू, वाई का वैल्यू और जेड का वैल्यू सबको मल्टीप्लाई कर दिए, हो गया आंसर। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। तो फिर क्वेश्चन नंबर 15 क्या लिखा है, नीचे दिए गए आयतों जिनमें उनके क्षेत्रफल दिए गए हैं। अच्छा ठीक है, ये क्षेत्रफल दिया गया है ना, में से प्रत्येक की लंबाई और चौड़ाई के लिए संभव व्यंजक दीजिए। ये देखिए भैया क्या दिया गया है, ये क्षेत्रफल दिया गया है और हमें लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करना है। तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? आयत का क्षेत्रफल एल इंटू बी यानी कि लंबाई गुणित चौड़ाई होता है। तो यहाँ पे हम ज्यादा कुछ नहीं दिमाग लगाएंगे, बस इस क्या करना है कि इसको फर्स्ट इंटू लास्ट वाला गुना बताए थे ना गुणनखंड, उसी को फर्स्ट इंटू लास्ट वाला गुणनखंड कर देना है और देखिए आपका लंबाई और चौड़ाई दोनों आ जाएगा। ठीक है, दो आएगा, वो लंबा एक लंबाई हो जाएगा, एक चौड़ाई हो जाएगा। क्लियर है? आइए हम इसे सॉल्व करके आपको दिखाते हैं। क्वेश्चन को हमने लिख रखा है, है ना। अब मैं इसे सॉल्व करती हूँ। देखिए क्या दिया गया है, ये क्षेत्रफल 25 A square minus thirty five A plus twelve. मैं आपको क्या बताई थी कि ये फर्स्ट इंटू लास्ट कैसे सॉल्व होता है, तो पहले वाले और लास्ट वाले जो होते हैं उसको आपस में गुना करते हैं। तो 25 में 12 से गुना करेंगे तो कितना आएगा, जितना आएगा उसको जोड़ने और घटाने पे बीच वाला अंक प्राप्त हो, है ना। तो देखिए 25 और 12 को गुना कीजिए, पांच दूना दस, दो दूना चार, एक पांच, और पांच और दो यानी कि तीन सौ पचास, तीन सौ, ठीक है। तो 300 हमें लाना है गुना करने पे और जोड़ने और घटाने पे बीच वाला अंक प्राप्त हो, ठीक है। तो 25 और 12 में जाएगा तो ये तो नहीं आएगा, हमें 35 बीच में लाना है। तो देखिए 20 इंटू फिफ्टीन करेंगे तो फिफ्टी टू जा थर्टी और 300 तो हो जाएगा और यहाँ 35 आ जाएगा। तो देखिए इसको जोड़ने पे 20 प्लस 15 कर देंगे तो 35 आ जाएगा। तो हमारा ये इक्वेशन ये फॉलो करता है कि 20 और 15 को रखेंगे तो ये गुना करने पे 300 ला दे रहा है। और क्या ये 20 और 15 ऐड करने पे 35 भी आ जा रहा है, लेकिन यहाँ माइनस में है, है ना। तो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो माइनस ट्वेंटी और माइनस फिफ्टीन करेंगे तो ये भी फॉलो कर गया कि माइनस माइनस प्लस होता है बट साइन माइनस का होता है। तो ट्वेंटी और फिफ्टीन क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव, और यहाँ पे साइन भी माइनस का हो जाएगा। तो इसको हम लिखते हैं क्योंकि यही फॉलो कर रहा है ना। तो क्या माइनस ट्वेंटी और माइनस फिफ्टीन, तो यहाँ हम लिखेंगे minus twenty A minus fifteen A, और जो इस साइड का था वो उसी तरह उतार देंगे और जो इस साइड का था उसको इसी तरह हम उतार देंगे। क्लियर है?
चलिए, अब इसको कॉमन करना है। कॉमन कैसे करें? कॉमन का मतलब दोनों साइड से जो दोनों में मौजूद हो उसे लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे फाइव लेंगे तो फाइव दोनों में मिल जाएगा फाइव के टेबल में, ठीक है? तो फाइव ए को कॉमन ले लेते हैं। तो फिर पाँच पचे पच्चीस, फाइव ए बचेगा माइनस और क्या बचेगा? ये पंचों के बीच यानी कि फोर बचेगा, है ना? अब यहाँ पे देखिए क्या बचेगा। यहाँ पे माइनस कॉमन लेते हैं इसको क्या? यहाँ पे फाइव लाना है तो थ्री को कॉमन कर लेंगे। तो फाइव थ्री जा fifteen minus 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 plus हो जाएगा और थ्री कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे फोर बचेगा। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है ना? Five a minus four, five a minus four हमें सेम सेम आया। तो five a minus four into five a minus three तो ये एक हो गया लंबाई और एक हो गया चौड़ाई। तो लिखेंगे अतः आयत का लंबाई is equal to five a minus four और चौड़ाई फाइव ए माइनस थ्री। ये हो गया आंसर। क्लियर है? इसी तरह इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। आप फटाफट इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मेथड तो मैं बता दी कैसे सॉल्व करना है। आप चाहो तो इस वीडियो को नहीं भी देख सकते हो और डायरेक्टली आप वह फ़र्स्ट इंटू लास्ट से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है? आपकी मर्ज़ी। अब इस, अब इसके बाद हम क्या करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर चलते हैं। सेकंड मतलब फिफ्टीन का ही सेकंड क्या है? Thirty five y, thirty five y square plus thirteen y minus twelve, है ना? ये लिखा हुआ है। चलिए ठीक है, लिखा हुआ है तो। और इसे भी सॉल्व कर देना है मतलब इसकी भी लंबाई और चौड़ाई निकाल लेनी है। तो फ़र्स्ट इंटू लास्ट इसे भी करेंगे, ये रफ है। तो थर्टी फाइव में ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये लगभग 420 आएगा, है ना? आप गुना कर लीजिए, मैं डायरेक्टली कर ली। 420 को इस तरह तोड़ना है कि जोड़ने और घटाने पे बीच वाला अंक प्राप्त हो और गुना करने पे 420 ही प्राप्त हो। तो देखिए 28 28 इंटू फिफ्टीन करेंगे तो 420 आ जाएगा। क्लियर है? बट ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन करेंगे तो थर्टीन भी आ जाएगा, यानी कि ये प्लस और ये माइनस करेंगे। यहाँ पे प्लस का साइन है तो ये बड़ा वाला प्लस रहेगा और छोटा वाला माइनस होगा, है ना? तो आइए इसे भी तोड़ते हैं। थर्टी फाइव वाई स्क्वायर इसको जैसे कि तैसे लिखते हैं, है ना? जैसे दिया गया वैसे। अब हम यहाँ पे जो किए हैं वो लिखते हैं। तो प्लस में twenty eight twenty eight y है ना? Y minus fifteen y minus twelve. अब इसको यहाँ पे देखिए, twenty eight minus fifteen thirteen आ गया ना, और प्लस प्लस माइनस घटता है, साइन बड़ा का होता है, तो साइन ट्वेंटी एट बड़ा है तो ये बड़ा प्लस में हो गया। क्लियर है? नो डाउट ओके अब इसमें कॉमन कर लेते हैं। तो कॉमन इसमें क्या करेंगे, दोनों में क्या मिल रहा है, सेवन वाई को कॉमन कर लें, सात पच्चीस पैंतीस, फाइव वाई बचेगा। चलिए ठीक है, प्लस यहाँ पे क्या बचेगा, सच्चो अट्ठाईस, फोर, है ना। यहाँ पे हम क्या करते हैं, माइनस को कॉमन करते हैं, तो माइनस को कॉमन करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, फाइव लाना है, थ्री को कॉमन कर लेंगे, फाइव प्लस थ्री, नहीं फोर ना, सॉरी कॉमन करके फोर, फोर। चलिए क्लियर है, दोनों सेम सेम आ गए। Five y plus four, seven y minus three. तो एक लंबाई और एक चौड़ाई, लंबाई is equal to five y plus four, चौड़ाई is equal to seven y minus three. आप आंसर मिला लो। से एल इंटू बी ही होता है ना, तो वैसे कोई दिक्कत नहीं है, लंबाई ये, ये भी हो सकता है और चौड़ाई ये भी हो सकता है, तो मैं ऊपर नीचे कर दी हूँ, कोई दिक्कत नहीं है वैसे। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, जो कि लास्ट क्वेश्चन है, बस उसमें क्या था, क्षेत्रफल, और इसमें क्या है, घनाभ का आयतन। उसमें आयत का क्षेत्रफल था और इसमें घनाभ का आयतन है। लिखा है घनाभ क्यूबॉइड जिनके आयतन नीचे दिए गए हैं, विमाओं के लिए संभव व्यंजक क्या है। आयतन दिया गया है three x square minus twelve x, तो इसको भी हमें गुणनखंड कर देना है। और आय घनाभ का आयतन क्या होता है, एल गुने बी गुने एच, तो एल और बी और एच निकाल देना है ना, विमाएँ निकाल देना है। तो देखिए कैसे इसको सॉल्व किए, आप इसे अच्छे से देखिए और स्क्रीनशॉट भी कर लीजिए ताकि आपको सॉल्व करने में आसानी होगी और समझने में भी। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमने क्या किया, ये दो है तो ये फर्स्ट इंटू लास्ट नहीं होगा, डायरेक्टली हमने क्या किया है, थ्री एक्स को कॉमन कर लिया। तो थ्री एक्स को कॉमन कर लिया तो यहाँ पे क्या बचेगा, थ्री एक्स स्क्वायर है, थ्री एक्स को कॉमन कर लिया तो एक्स बचेगा, और इसमें क्या बचेगा, माइनस ट्वेल्व एक्स था तो एक्स चला गया तो फोर बचेगा, है ना। तो ये देखिए three x into x minus four बच गया। तो इसमें कौन क्या क्या मल्टीप्लाई है, देखिए एक थ्री मल्टीप्लाई है, एक्स मल्टीप्लाई है, और ये तो ये भी मल्टीप्लाई है, यानी एक्स माइनस फोर भी मल्टीप्लाई है ना।
तो लिखेंगे, ये हमने तीन पार्ट में बांट दिया। तो लिखेंगे, चूँकि हम जानते हैं कि घनाभ का आयतन इज इक्वल टू क्या होता है, एल गुने बी गुने एच, तो एल हमारा थ्री हो गया, बी एक्स हो गया और एच क्या हो गया, एक्स माइनस फोर। बस सिंपल आंसर। जस्ट लाइक इससे भी यही करेंगे। क्या करेंगे, इस इक्वेशन को यहाँ पे रख लिखा हमने, अब अपने नोट कॉपी में लिखेंगे, है ना। और देखिए इसमें सब चीज में तीनों में क्या कॉमन दिख रहा है, मैं के तो कॉमन दिख रहा है, के कर लिए, और नंबर में हम देख रहे हैं कौन ऐसा नंबर है जो सब में मिल जाएगा कॉमन, तो फोर मिल गया, तो फोर इंटू के हो गया, ठीक है। फोर के हमने कॉमन रखा है, तो ट्वेल्व के वाई स्क्वायर में से फोर के को रख लिए हम लोग बाहर, तो थ्री वाई स्क्वायर बचा और ये बचा टू वाई और यहाँ बचे माइनस फाइव। क्लियर है, ये कॉमन इतना बेसिक तो नहीं जाना चाहिए, नहीं तो बोरिंग लगेगा, है ना। चलिए फोर के, अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट इंटू लास्ट कर दी, A S A X square plus B X plus C के वे में है, तो इसको फर्स्ट इंटू लास्ट कर दिया हमने, ठीक है। फर्स्ट इंटू लास्ट अब देख लीजिए, ज्यादा डीपली जाना जरूरी नहीं है। तो देखिए एक ये मिल गया, एक ये मिल गया, एक मिल गया, हम तीनों पार्ट को लिख लिया अलग अलग कोष्ट में करके। फिर उसी तरह चूंकि हम जानते हैं कि घनाभ का आयतन क्यूबॉइड का आयतन एल गुने बी गुने एच होता है, तो L four K B three Y plus five और H Y minus one. Clear है। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि नेक्स्ट आने वाली मेरी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। Thank you for watching video to all viewers और प्लीज सपोर्ट मी।